Hello everyone, welcome to my channel. आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। अक्सर जो सब्जी हम शादी या पार्टी में खाते हैं, हम सोचते हैं घर में बहुत मुश्किल है बनाना, लेकिन आज मैं वैसे ही सब्जी बिल्कुल टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा और इतना आसानी से बना के दिखाऊंगी आप लोगों को, और वो भी बिना क्रीम और दही के। तो देरी की इस बात की, चलिए शुरू करते हैं और मैं दिखाऊंगी क्या ट्रिक फॉलो करना है अगर क्रीम नहीं डालना आपको क्रीमी टेक्सचर पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो हलवाई स्टाइल मटर मखाना की सब्ज़ी बनाने के लिए, वो भी बिना क्रीम के, मैंने एक बड़ी साइज़ का प्याज लिया है और दो टमाटो लिया है, एक अदरक का टुकड़ा लिया है, एक बाउल फ्रोज़न मटर मटर लिया है और फिर मैंने पैन को गर्म कर लिया हल्का, एक बाउल यहाँ मखाना डाला है और इसे क्रिस्पी होने तक रोस्ट करना है। अब मखाना का क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितना लोगों के लिए सब्ज़ी आपको बनाना है। और फिर एक मखाना तोड़ के आप चेक कर सकते हैं क्रिस्पी है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं मैं आसानी से टूट रहा है, तो इसका मतलब ये रेडी है, अभी क्रिस्पी है। तो मैं इसे निकाल लूँगी। और फिर मैंने एक पैन लिया है, उसमें थोड़ा ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा जितना चाहिए आपको। और फिर मैंने आधा चम्मच यहाँ जीरा डाला है, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता, कुछ लौंग लिया है मैंने, और फिर ब्लैक पेपर कॉर्न मैंने डाला यहाँ, जो है काली मिर्च खड़ी वाली। और फिर प्याज डाल के मैंने भून लिया थोड़ी देर। प्याज को ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा थोड़ी देर सौटे करना है। और फिर मैंने वो अदरक भी यूज़ कर ऐड कर दिया यहाँ, इसे भी सौटे कर लिया है। तो मैंने टमाटो भी ऐड कर दिया है यहाँ, और फिर टमाटो को ऐड करके एक मिनट के लिए ढक के पकाया है। तो अभी देख सकते हैं मैं सौटे कर रही हूँ, और फिर से मैं इसे सौटे करने के बाद दो मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी ताकि टमाटो जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और फिर इसे ठंडा कर लूँगी। ठंडा होने के बाद मैं इसका जो है प्यूरी बनाऊँगी। और हाँ, ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम हलवाई जैसी बनती है और बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत आसानी से घर में बन जाता है। टेस्ट में बिल्कुल जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है। फिर मैंने यहाँ जो है ब्रेड लिया है दो स्लाइस, और साइड का जो पार्ट है मैंने निकाल लिया और इसे टुकड़ा टुकड़ा कर दिया छोटा छोटा। और फिर मैं इसे इसमें एक कप दूध डाल रही हूँ ताकि ये ब्रेड जो है दूध को सोख ले। फिर इसका बाद मैं क्रीम बनाऊँगी इसका जो है पाँच मिनट भीगने के बाद। और फिर मैं यहाँ एक बॉल लिया है, यहाँ दो चम्मच धनिया पाउडर, एक और आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर मैंने यहाँ लिया है। और पानी डाल के मैं इसे अच्छे से घोल इसका बना लूँगी एक अच्छा सा। और फिर मैं इसे साइड में रख दूँगी। और फिर मैंने एक पैन लिया है, यहाँ कुछ थोड़ा ऑयल डाला है मैंने। और फिर कैजू मेरे पास था थोड़ा, जो उसे भी मैं रोस्ट कर रही हूँ। कैजू से टेस्ट अच्छा आता है, मैं यहाँ गार्निश करूँगी कैजू से।
और उसी ऑयल में जो है मसाला का जो घोल बना के मैंने रखा था, उसे भी भून लूँगी। आप देख सकते हैं और ये ऑयल सेपरेट होने तक इसे भूनते रहना है और कंटिन्यूसली चलाते रहना है, नहीं तो मसाला जल जाएँगे। तो आप देख सकते हैं ऑयल हल्का हल्का सेपरेट हो रहा है मसाला से। तो जो पेस्ट बना के रखा था मैंने, वो पेस्ट मैं अभी ऐड करूँगी यहाँ। और हाँ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और फिर मैं इसे ढक के पका रही हूँ थोड़ी देर मसाला को और फिर मैं इसे चला रही हूँ अच्छे से फिर से। और फिर मेरे पास जो मटर था वो भी मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ और इसे भी अच्छे से सौटे कर लूँगी। और फिर मटर को भी थोड़ी देर दो मिनट के लिए ढक के पकाऊँगी लो फ्लेम पे। और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी। एकदम शादी पार्टी की तरह इतना आसानी से घर में बना सकते हैं ये सब्ज़ी और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अभी मैं यहाँ पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना ग्रेवी आपको चाहिए। मखाना भी सोखता है पानी। और फिर मैं यहाँ टेस्ट के अनुसार जो है सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। और फिर मैं इसे भी मिक्स कर दिया अच्छे से। फिर मैं ढक के पकाऊंगी दो मिनट के लिए एक बॉयल आने तक। तो आप देख सकते हैं बहुत एक अच्छा सा बॉयल आ गया है इसमें। तो अभी जो मखाना रोस्ट करके रखी थी मैं वो ऐड करूँगी यहाँ। और इसे भी अच्छे से मिक्स करके फिर जो है ढक के पकाऊंगी दो मिनट के लिए। और दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका जो है टेक्सचर टेक्सचर आ गया है। और देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, तो सोचिए खाने में कितना टेस्टी होंगे। और जो मैंने ब्रेड से क्रीम बना के रखा था वो मैं ऐड कर रही हूँ। और हाँ, ये ब्रेड का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएंगे, एकदम क्रीमी टेक्सचर इसका होंगे, एकदम क्रीम जैसा टेस्ट इसका लगेंगे। और फिर से मैंने तीन मिनट के लिए ढक के पकाया। और फिर इसके बाद मैं यहाँ कश्मीरी सॉरी मैं यहाँ जो है कसूरी मेथी यूज़ कर रही हूँ। कसूरी मेथी से एकदम टेस्ट अच्छा आता है। और ये अभी रेडी है तो मैं सर्व कर रही हूँ। और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। और मैं यहाँ जो है मखाना और कैजू से गार्निश कर रही हूँ। आप वो जो क्रीम बनाई थी उससे भी गार्निश कर सकते हैं। And thank you.